कानपूर में देराज शातिर बदमाशों को पकड़ने गई पुलीस टीम पर हुई ताबड तोड फाइरिंग में सीयो समेत आठ पुलिस कर्मी शहीद हो गए ADG Law and Order प्रेशांद कुमार ने मौके पर पहुँच कर घटना का जायजा लिया इस मुटभेड में चार पुलिस कर्मी भी घायल हैं कई सिपाहियों को बेहत गंभीर हालत में रिजन से अस्पताल में भर्ती कराये गया है और कई पुलिस के आला अधिकारी और कई थानों की फोर्स मौके पर पहुँच गई है घटना कानपूर में चौबेपूर थानाक्ष सिंग ने बताया कि विकास और उसके आठ से दस साथियों ने पुलिस पर ताबर तोड फाइरिंग शुरू कर दी घर के अंदर और छटों से गोलिया चलाई गई और बराबर इस तरह काम कर रहा था तो उसको रेड करके पकड़ने के लिए हमारी पार्टी गई थी वहां पर और इन लोगों ने वहां पर जैसी भी लगा दिया अपने गाउं में जहां पर पार्टी जारी थी जिस कारण गाड़ी वगएरा और अबस्ट्रक्ट हुई हमा हैं तो इस वएसे जवाबी फाइरिंग में इनके हमारे आदमें उनके वोलिया लगी हैं जिसमें आठ आदमी शहीद हुए हैं जिसमें हमारे लोकल सी ओ साथ भी हैं और उनके साथ तीन सब इंस्पेक्टर्स और अन्य चार कॉंस्टबल्स हैं जिनकों वीरगती और हमारे आईजी, एडीजी और यहां से हमने एडीजी ला नॉर्डर को भी माँ भेजा है इन आपरेशन्स को सुपवाइज करने के लिए और साथ ही यह जो फोरेंसिक टीम है कानपूर की तो तुरंट पहुँच गई थी अभी लखनों से भी एक एक्सपर्ट टीम हमने गोलिबारी में सियो बिलहौर, देविंद्र मिश्टा और एस ओ शिवराजपुर महेश यादव शहीद हो गए उनके साथ करीब आठ पुलिस करमी भी शहीद होए है वीडियो डेस्क अमरुजाला.ड़ कॉम नगातार